साल 2024 की most awaited film Bhool Bhulaiyaa 3 को लेकर फैंस में गजब का उत्साह है। हर कोई हॉरर कॉमेडी की रिलीज का इंतजार कर रहा है। मूवी दिवाली के मौके पर दस्तक देगी। हाल ही में मेकर्स ने ट्रेलर रिलीज किया था, जिसमें कार्तिक आर्यन रूह बाबा के रूप में वापस आए। वहीं विद्या बालन ने मंजुलिका बनकर सबका दिल जीत लिया। इसके अलावा स्टारकास्ट में माधुरी दीक्षित, तृप्ति डिमरी, विजय राज, राजपाल यादव जैसे स्टार्स भी हैं। अनीस बज्मी फिल्म के निर्देशक हैं और कथित तौर पर अभिनेताओं को मूवी के लिए भारी भरकम फीस दी गई है। लाइफस्टाइल एशिया की रिपोर्ट के मुताबिक कार्तिक आर्यन फिल्म के हाईएस्ट पेड अभिनेता हैं। रूह बाबा का किरदार निभाने वाले कार्तिक ने 45 से 50 करोड़ रुपए चार्ज किए हैं। कथित तौर पर bhoolbhulaiyaa 2 के लिए उन्होंने 15 करोड़ रुपए चार्ज किए थे, लेकिन फिल्म की सुपर सफलता के साथ उनकी फीस में जबरदस्त बढ़ोतरी हुई। अभिनेत्री तृप्ति डिमरी ने कथित तौर पर bhoolbhulaiyaa 3 के लिए अपनी फीस दोगुनी कर दी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तृप्ति डिमरी ने फिल्म के लिए 80 लाख रुपए चार्ज किए हैं। विद्या बालन bhoolbhulaiyaa फ्रेंचाइजी में ओजी मंजुलिका के रूप में लौट आई हैं। खबरों के मुताबिक विद्या को अपने किरदार के लिए कथित तौर पर 8 से 10 करोड़ रुपए मिले थे। बॉलीवुड की धक धक क्वीन अपने फैंस को डराने के लिए पूरी तरह तैयार है। माधुरी इस फ्रेंचाइजी में शामिल होने वाली लेटेस्ट अभिनेत्री हैं और कथित तौर पर उन्हें 5 से 8 करोड़ रुपए मिले हैं। राजपाल यादव, जो छोटे पंडित की भूमिका के लिए लोकप्रिय हैं, bhoolbhulaiyaa 3 में अपने रोल के लिए 2 से 3 करोड़ रुपए कमाए। bhoolbhulaiyaa 3 1 नवंबर को रोहित शेट्टी की सिंघम अगेन से क्लैश के लिए पूरी तरह तैयार है। उस दिन दिवाली की छुट्टी है, ऐसे में दोनों ही फिल्म की ओपनिंग कमाल की हो सकती है। सिंघम अगेन के ट्रेलर को भी दर्शकों का जबरदस्त रिस्पॉन्स मिला। फिल्म में अजय देवगन, दीपिका पादुकोण, करीना कपूर खान, रणवीर सिंह, अर्जुन कपूर, अक्षय कुमार, टाइगर श्रॉफ, जैकी श्रॉफ जैसे कलाकार हैं। हाल ही में कार्तिक आर्यन ने दो बड़ी फिल्मों के इस बड़े क्लैश पर बात की और कहा, दिवाली की छुट्टी होने के कारण दोनों फिल्में चल सकती हैं और वह रोहित शेट्टी की फिल्म भी देखेंगे।